सभी किसान भाइयों को नमस्कार। यदि आप पपीते की खेती कर रहे हैं और पपीते की खेती करते समय आपने कुछ ऐसी बातें हैं जिनका ध्यान नहीं रखा तो आपका जो उत्पादन है वो अच्छा नहीं मिलेगा। जैसे पहला है किस्मों का चुनाव, दूसरा है बीमारियाँ और तीसरा है सही समय पर फर्टिलाइज़र का मैनेजमेंट करना और इंसेक्टी और पेस्टिसाइड का संपूर्ण ज्ञान होना। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे पपीते की उन्नत खेती कैसे करें, papaya farming के बारे में। साथियों, यदि आप पपीते की खेती कर रहे हैं तो रेड लेडी सात सौ छियासी किस्म को ही चुनें, क्योंकि इसके जो फ्रूट हैं उनकी जो मार्केट में डिमांड है वो अच्छी होती है और फल भी बेस्ट क्वालिटी का होता है, मीठा होता है, उत्पादन अच्छा होता है, बढ़िया होता है और इसके जो अंदर से गूदा है वो लाल कलर का होता है, जिसके कारण ये लोगों को बहुत आकर्षित करता है और पसंद किया जाता है खाने में। और इसके सीड की बात करें तो 30 ग्राम एक एकड़ में इसके seeds की रिक्वायरमेंट होती है किसान भाई। लाइन से लाइन की दूरी सात फीट रखना है, पौधे से पौधे की दूरी छः फीट रखना है, जिससे आसानी से साफ सफाई कर सकें। प्रति एकड़ पौधे आपको दस सौ पचास लगेंगे एक एकड़ में। और आपको पौधे की जो लगाने का समय बरसात में, गर्मियों में, सर्दियों में लगा सकते हैं। बरसात में यदि लगाना है तो जून जुलाई में और गर्मियों में अक्टूबर से नवंबर के मध्य आप रोपाई कर सकते हैं गर्मियों के लिए। तो किसान भाइयों, ये जो समय है, यदि इस समय में आप रोपाई करेंगे तो आपको जो उत्पादन है वो बहुत बढ़िया मिलने वाला है। इसी के साथ किसान भाइयों, कुछ दूसरी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखना है, वो है कि साफ़ सफाई रखना बहुत ज़रूरी है पपीते की फसल में, क्योंकि साफ़ सफाई रखेंगे तो बीमारियां कम आएंगी। और इसके साथ साथ हमें कुछ आ, मिट्टी का चुनाव करना है, जैसे काली मिट्टी, काली दोमट मिट्टी, हल्की मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी, ये इसकी खेती के लिए बहुत अच्छी होती हैं। यदि इस मिट्टी में आप खेती करेंगे तो आपका जो उत्पादन है वो बहुत बढ़िया मिलेगा। और मृदा का पीएच मान पाँच से लेकर सात के मध्य होना चाहिए। और एवरेज तापमान की बात करें तो 16 से 38 डिग्री सेल्सियस तक तापमान पपीते की खेती के लिए ज़रूरत पड़ती है। इतने तापमान पर ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है और उत्पादन हमारा अच्छा प्राप्त होता है। रोपाई से पहले आप एक से दो, एक गहरी जुताई कर दें और दो सामान्य कल्टीवेटर से जुताई करने के बाद हैरो से मिट्टी को भुरभुरी कर लें और पाटा लगाकर समतल कर दें खेत को। उसके बाद मेड़ बना लें, यदि आप ड्रिप और मल्चिंग के माध्यम से करना चाहते हैं खेती।
और खेत के चारों तरफ ग्रीन नेट लगा दें, जिससे क्या होगा कि जो रस चूसक कीट हैं वो आपके खेत में नहीं आ पाएंगे। बेसल डोज की बात करें किसान भाइयों, तो पपीते की यदि आप खेती करते हैं तो मेड़ बनाते समय आपको basal dose DAP fertiliser 50 kilogram और सिंगल सुपर फास्फेट फर्टिलाइज़र 100 kilogram, muriate of potash fertiliser 30 kilogram और जिप्सम 25 किलोग्राम आपको गोबर की खाद 4 ट्रॉली मिक्स कर देनी चाहिए प्रति एकड़ देकर बेड जब तैयार कर रहे हों उस समय। बेड तैयार करते समय बेड की चौड़ाई ढाई फीट, बेड से बेड की दूरी सात फीट और बेड की जो ऊंचाई है वो आपको एक फीट रखनी है किसान भाई पपीते की खेती के लिए। और आपको 30 माइक्रोन की मल्चिंग बिछा देनी है। इसके बाद बात आती है किसान भाई पौधों की। पौधे आपको किसी अच्छी नर्सरी से, विश्वसनीय नर्सरी से रोग मुक्त जो पौधे हैं, डिसीज फ्री पौधे हैं वो लेना है। प्लांट के रेट की बात करें तो 40 से 55 रुपये तक का पौधा आपको देखने को मिल जाएगा। और ताइवान सात सौ छियासी रेड लेडी वैरायटी को ही लगाना है आपको, इसका जो उत्पादन है वो अच्छा मिलता है। आपके नज़दीकी कृषि विश्वविद्यालय हैं, रिसर्च सेंटर हैं, वहाँ से आप ले सकते हैं, या आप किसी विश्वसनीय नर्सरी से पौधे लेंगे तो आपको जो रिजल्ट हैं वो अच्छे देखने को मिलेंगे। और पौधे का जो चुनाव है वो आपको सही तरीके से करना है। आपको बीमारी और कमज़ोर पौधे आपको नर्सरी से नहीं लेने हैं। यदि बीमारी कोई कोई दिख रही है तो आपको ऐसे पौधे नहीं लेने चाहिए किसान भाइयों। इसके बाद सिंचाई की बात करें तो यदि सर्दियों का मौसम है तो आपको पंद्रह दिनों के अंतराल पर सिंचाई करना है और गर्मियों के दिनों में आपको दो घंटे के लिए आपको ड्रिप चला देनी है, जिससे पर्याप्त मात्रा में पूरे खेत में नमी बनी रहे, क्योंकि गर्मियों के दिनों में सिंचाई ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। नेमेटोड की समस्या देखने को मिलती है पपीते की फसल में। सूत्रकृमि क्या करते हैं किसान भाइयों की जो पपीते के पौधे की जड़ें हैं उसमें गांठें बना देते हैं, जिसके कारण पौधे जो है ज़मीन से पोषक तत्व अपटेक नहीं कर पाते हैं, ग्रहण नहीं कर पाते हैं, तो उनकी ग्रोथ कम होती है। इसलिए इसको कंट्रोल करने के लिए साथियों खेत के चारों तरफ दो लाइन तीन लाइन आपको गेंदे की लग ज़रूर लगानी है। यदि फिर भी कंट्रोल नहीं हो रहा तो बेलम प्राइम आती है 400 से 500 एम एल दो सौ लीटर पानी में घोलकर आप सिंचाई के साथ प्रयोग कर सकते हैं, तो इससे भी आप नेमेटोड को कंट्रोल आसानी से कर लेंगे। साथियों यदि हमें रोग मुक्त रखना है अपने खेत को तो खरपतवारों का जो नियंत्रण है, रोकथाम है, वो करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि खरपतवार का जो नियंत्रण है, सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि मैनुअली आपको कंट्रोल करना है, हाथों से निराई गुड़ाई करके कर देना चाहिए। और पपीते की खेती यदि कर रहे हैं तो हम इंटरक्रॉपिंग के रूप में सोयाबीन, बीन्स, मटर, धनिया, मेथी, पालक और लाल साग, टमाटर, मिर्ची, पत्ता गोभी, फूल गोभी, सूरन जिसको जिमीकंद के नाम से जानते हैं, आलू, प्याज, लहसुन, इनकी हम इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। क्योंकि जब पपीते की फसल हमारी छोटी होती है उस अवस्था में हमें खेत से जो अतिरिक्त आमदनी है वो सब्जी वाली फसलों को लगाकर ले सकते हैं, तो जिससे हमारी जो खर्चे हैं घर के वो भी चलते रहेंगे और हमें अतिरिक्त आमदनी मिल जाएगी। स्प्रे शेड्यूल की बात करें तो उससे पहले जानना ज़रूरी है कि पपीते की फसल में कौन सी बीमारी आती है। लीफ कर्ल वायरस पपीते की फसल में ज़्यादा आता है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। इसके लिए किसान भाइयों रेजिस्टेंट वैरायटी का चुनाव करें जो इस बीमारी के प्रति रेजिस्टेंट हो। और दूसरा, लीफ कर्ल वायरस के साथ येलो मोज़ेक वायरस आता है। और इसके साथ साथ कीटों की बात करें तो एफिड, जैसिड, वाइट फ्लाई देखने को मिलती है पपीते की फसल में। और इसके साथ साथ लाल चींटी देखने को मिलती है और मकड़ी देखने को मिलती है और वाइट ग्रब है और तंबाकू की इल्ली है, फ्रूट फ्लाई है, सेमी लूपर है। ये जो कीट हैं ये हमारे पपीते की फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। फ्रूट की जो क्वालिटी है, पपेन की जो क्वालिटी है वो कम करते हैं। तो इनके कंट्रोल के लिए किसान भाइयों हम देखते हैं कि पपीते की जो हमारी फसल बरसात के दिनों में बैक्टीरियल विल्ट की समस्या देखने को मिलती है, रूट रॉट की समस्या देखने को मिलती है और जो हमारा पौधा है वो बरसात के दिनों में कमज़ोर हो जाता है। तो इसके कंट्रोल के लिए दो चार लाइनें हमें गेंदे की ज़रूर लगानी चाहिए और इसके साथ साथ मक्का की एक लाइन खेत के चारों तरफ ज़रूर लगाएं। साथ में ब्लू ट्रैप, येलो ट्रैप पंद्रह से बीस प्रति एकड़ की दर से आपको लगाने चाहिए। स्प्रे शेड्यूल की बात करें तो फर्स्ट स्प्रे तीस से पचासवें दिन हमें बायो आर तीन सौ तीन बीस एम एल लेना है, इक्का की कृषि रसायन इक्का दस ग्राम और इंडोफिल एम पैंतालीस चालीस ग्राम पंद्रह लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करना है। सेकंड स्प्रे की बात करें तो नब्बे से एक सौ बीस दिनों में क्या डालना है किसान भाइयों, बायर की सोलोमन दस एम एल लेना है और बायर की एंट्राकॉल चालीस ग्राम और सिंजेंटा क्वांटिस चालीस एम एल पंद्रह लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करें। थर्ड स्प्रे की बात करें एक सौ पचासवें दिन में करना है, एक सौ पचास से एक सौ साठवें दिन में धानुका की कोनिका चालीस ग्राम, बायर की मोमेंटो एनर्जी पच्चीस एम एल पंद्रह लीटर पानी में घोलकर स्प्रे कर दीजिए। फोर्थ स्प्रे एक सौ अस्सी से लेकर दो सौवें दिन में करना है। सिंजेंटा की प्रोक्लेम दस ग्राम, फैंटैक प्लस टॉनिक दस एम एल, बायर एंट्राकोल चालीस ग्राम पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। फर्टिलाइजर शेड्यूल की बात करें तो फर्स्ट खाद चालीस से साठवें दिन और सेकंड खाद अस्सी से एक सौ बीसवें दिन और थर्ड खाद एक सौ चालीस से एक सौ साठवें दिन, फोर्थ खाद एक सौ अस्सी से दो सौवें दिन में हमें देना चाहिए किसान भाइयों। यदि साधारण तरीके से खेती कर रहे हैं तो उसके लिए आप वीडियो में देख रहे हैं ये डोज देना है।
इसके साथ साथ यदि आप ड्रिप मल्चिंग के माध्यम से खेती कर रहे हैं किसान भाइयों, तो मल्चिंग को बिछाते समय दोनों किनारों पर मिट्टी से ज़रूर ढकें। और इसके बाद फर्स्ट कॉम्बिनेशन हमें 25 से 50वें दिन में देना है। इन खादों को 5-5 दिन के अंतराल पर चलाना है किसान भाइयों। फर्स्ट कॉम्बिनेशन 25 से 50 दिन में क्या देना है, NPK उन्नीस उन्नीस दो किलोग्राम, NPK बारह इकसठ जीरो दो किलोग्राम, NPK सत्रह चवालीस जीरो दो किलोग्राम, ह्यूमिक एसिड पाँच सौ ग्राम और पाँच पाँच दिनों के अंतराल पर ड्रिप से देना है किसान भाइयों। तो ये हो गई फर्स्ट कॉम्बिनेशन की बात। इसको यदि आप चला देंगे तो पौधे की जो बढ़वार है वो अच्छी होगी। सेकंड कॉम्बिनेशन 60 से 120 दिनों के मध्य देना है और सेकंड कॉम्बिनेशन में किसान भाइयों जीरो बावन चौंतीस चार किलोग्राम, NPK तेरह चालीस तेरह चार किलोग्राम, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पाँच सौ ग्राम और कैल्शियम नाइट्रेट चार किलोग्राम छः से सात दिनों के अंतराल में ड्रिप से देना है आपको, ड्रिप के माध्यम से चलाना है। तो इन खादों को आप दे सकते हैं। थर्ड कॉम्बिनेशन में 130 से 200 दिन की जब हमारी फसल हो जाए तब देना है। इसके लिए NPK जीरो जीरो पचास पाँच किलोग्राम, NPK तेरह जीरो पैंतालीस पाँच किलोग्राम, अमोनियम सल्फेट पाँच किलोग्राम, कैल्शियम नाइट्रेट तीन किलोग्राम की मात्रा हमें जो है देनी है। और इसके बाद बात करते हैं पपीते की फसल से उत्पादन कितने समय में मिलता है। लाइफ साइकिल की बात करते हैं तो सात माह में फसल की तुड़ाई जो है करने लायक हो जाती है। फसल से हमें पहला उत्पादन मिल जाता है। फर्स्ट हार्वेस्टिंग सात से आठ महीने में बड़े आराम से मिल जाती है यदि हमारी फसल की बढ़वार ग्रोथ अच्छी है तो। किसान भाइयों, यदि हमने सही समय पे फर्टिलाइज़र सब चीज़ें दी हैं तो प्रति पौधा फल हमें तीस किलोग्राम तक मिल जाते हैं बड़े आराम से। और तीस किलोग्राम हमें एक पौधे से उत्पादन यदि मिलता है तो हम देखते हैं कि जो एक एकड़ में हमारे दस सौ पचास पौधे लगे थे उनसे तीस टन प्रति एकड़ हमारा जो है उत्पादन बड़े आराम से मिल जाएगा। तो तीस टन यदि हमें एक एकड़ से उत्पादन मिलता है किसान भाइयों, तो हमारा जो मार्केट रेट है, हम देखते हैं कि पपीते का साधारणतया जो बाज़ार भाव है वो तीस से चालीस रुपये किलोग्राम चलता रहता है। लागत एक से डेढ़ लाख रुपए आएगी हमारी एक एकड़ में सही तरीके से सब चीज़ें मैनेजमेंट करने के बाद। और यदि हमारी एक से डेढ़ लाख लागत आई तो बाज़ार भाव आठ रुपये से बीस रुपये किलोग्राम का भी मिला यदि हमें। वैसे तो पपीते का जो बाज़ार भाव है लगभग पच्चीस तीस रुपये किलोग्राम से कम नहीं देखने को मिलता है, किंतु यदि हम न्यूनतम इसकी रेट की बात लेकर चलें आठ से बीस रुपये किलोग्राम का जो औसत बाज़ार भाव है, तो हमारा जो एक एकड़ में खर्चा आया किसान भाइयों डेढ़ लाख रुपए और हमारा उत्पादन हुआ तीस टन, तो शुद्ध लाभ हमें तीन से चार लाख रुपए बड़े आराम से एक एकड़ पपीते की फसल लगाने से मिल जाएगा। और इसमें ज़्यादा आपको मेंटेनेंस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि फसल में जैसे सब्जी वाली फसल है उनमें निराई गुड़ाई की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, लेकिन पपीता एक ऐसी फसल है जो आपको नगद के रूप में पैसे देकर जाती है। और इसके साथ साथ आप इंटरक्रॉपिंग करके सब्जियों से भी अतिरिक्त मुनाफा कमा लेते हैं, जिससे एक खेत से आप दो फसलों से आमदनी ले सकते हैं। पपीता की खेती यदि आप कर रहे हैं तो इसके लिए बेस्ट जो हमने शुरुआत में वैरायटी बताई थी, ताइवान की सात सौ छियासी, रेड लेडी सात सौ छियासी किस्म आप लगा सकते हैं और इसका आपको जो उत्पादन है वो बहुत अच्छा देखने को मिलता है। इसके अलावा किसान भाइयों, आपको आपके क्षेत्र के हिसाब से, मौसम के हिसाब से जो वैरायटी हैं उनका चुनाव करना चाहिए। जो आपके क्षेत्र में अच्छा उत्पादन दे रही हों उन्हीं किस्मों को आप चुनें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और आप अच्छी तरह से उत्पादन ले पाएंगे। इसी के साथ जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।